नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
इस वीडियो में हम अपनी मेंस आंसर राइटिंग सीरीज को कंटिन्यू रखेंगे और मेंस पर्सपेक्टिव से एक नया इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन के फॉर्म में डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और एक नए टॉपिक को क्वेश्चन के फॉर्म में समझते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है equal age of marrying, uh, marriage for both boys and girls is required for bringing gender equality in society. Comment. समाज में लैंगिक समानता लाने के लिए लड़के और लड़कियों दोनों के लिए विवाह की समान आयु आवश्यक है, टिप्पणी करें। हम अपने आंसर की शुरुआत करेंगे ये बताते हुए कि भारतीय संविधान अपने अनुच्छेद 14, 19 और 21 के माध्यम से महिलाओं के लिए स्वतंत्रता और समानता सुनिश्चित करता है। इसके बावजूद जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में भारत 145 देशों में से 136वें स्थान पर है। भारत को अपने समाज में लैंगिक समानता पर बारीकी से ध्यान देना होगा और पहला कदम लड़कियों और लड़कों दोनों के लिए विवाह उम्र को समान बना करके भारत लैंगिक समानता समाज में ला सकता है। लैंगिक समानता लाने के लिए समाज में भारत द्वारा कुछ कदम भी उठाए गए हैं। कौन-कौन से कदम हैं अब हम देखेंगे। हाल ही में बाल विवाह निषेध या पीसीएमए संशोधन विधेयक 2021 नामक एक विधेयक लोकसभा में पेश किया गया था, जिसका उद्देश्य था prohibition of child marriage act 2006 में संशोधन करके महिलाओं की आयु को पुरुषों के बराबर बनाना और यानी कि 18 वर्ष से महिलाओं की आयु को बढ़ा करके 21 वर्ष करना। बिल में बच्चों को एक पुरुष या महिला के रूप में परिभाषित करता है जिसने 21 वर्ष की आयु अभी तक पूरी नहीं करी गई है। तो बिल में एक बालक की आयु या बच्चे की आयु कौन सी है? 21 वर्ष मानी गई है। जिसने अभी तक 21 वर्ष की आयु पूरी नहीं की गई है उसे एक बच्चा कंसीडर किया गया है, एक चाइल्ड कंसीडर किया गया है। ये मसौदा विधेयक जया जेटली की अध्यक्षता वाली एक टास्क फोर्स की सिफारिश पर आधारित है। तो एक जया जेटली टास्क फोर्स बनाई थी ministry of women and child development ने और इसी टास्क फोर्स के रिकमेंडेशन पर यह बिल लाया गया है। लड़कियों को शादी की उम्र को बढ़ाने की क्या आवश्यकता है, अगर हम इसकी बात करें तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के आंकड़े कहते हैं कि 18 साल से कम उम्र की 23% महिलाओं की शादी हो चुकी थी जब ये सर्वे किया गया, और 15 से 18 साल की उम्र की 7 प्रतिशत, प्रतिशत लड़कियां उस टाइम गर्भवती पाई गई थी, प्रेग्नेंट पाई गई थी।
कम उम्र में विवाह से उच्च मातृ मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर के भी कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिलते हैं। इसके अलावा पुरुषों और महिलाओं के बीच विवाह की उम्र में अंतर समानता के मौलिक अधिकार को भी कम करता है, यानी कि जो फंडामेंटल राइट ऑफ इक्वालिटी है इसको कर्टेल करता है। जो ये एज का डिफरेंस 18 और 21 साल था, ये इस फंडामेंटल राइट ऑफ इक्वालिटी को कर्टेल करता था। फिर लॉकडाउन के दौरान काफ़ी ज़्यादा बाल विवाह के मामले बढ़ गए हैं, तो अब बाल विवाह पे नज़र पड़ी है कि इतने ज़्यादा केसेस बढ़ रहे हैं, तो अब ऐसा कोई लेजिस्लेशन लाना चाहिए और महिलाओं पुरुषों की आयु को इक्वल करना चाहिए। फिर कम उम्र में शादी करने से लड़कियों को स्कूल और कॉलेज छोड़ना पड़ता है, जो आर्थिक रूप से स्वतंत्र होने से उनका अवसर छीन लेता है। तो एक कॉन्सिक्वेंस ये भी देखने को मिलता है बाल विवाह का कि महिलाएँ अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ पाती हैं, क्योंकि उनसे इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़, उनसे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होने की अपॉर्चुनिटीज़ छीन ली जाती हैं। फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5, जिसे 2030 तक अचीव करना है, ये लैंगिक समानता को हासिल करने का लक्ष्य रखता है। इसके अलावा ये जो बिल आया है इसको लेकर के कुछ चिंताएँ भी हैं, यानी कि महिलाओं की एज शादी की बढ़ाने को लेकर के कुछ लोगों ने चिंताएँ भी जाहिर करी है, कुछ एक्सपर्ट्स ने, उसे हम डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ कि study for civil services के पेड ग्रुप्स स्टार्ट है मेंस के लिए। आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉन्टैक्ट करें, इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करें। यहाँ पे आपको मेंस आंसर राइटिंग वीडियोस की पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी, साथ ही साथ पर्सनल गाइडेंस के थ्रू आपके आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी, आपके आंसर्स रिव्यू भी होंगे। इसके अलावा वन टू वन गाइडेंस के थ्रू आपकी आंसर क्यूरीज, डाउट सब कुछ सॉल्व किया जाएगा। साथ ही साथ मेंस के पर्सपेक्टिव से आपको इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड किया जाएगा। इसलिए नीचे दिए गए नंबर्स पे कॉन्टैक्ट करें, ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें, आपको काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो अब हम डिस्कस करेंगे कि इस बिल से लेकर के, यानी इन general जो एज को बढ़ाने, महिलाओं की शादी की एज बढ़ाने को लेकर के एक्सपर्ट्स ने क्या चिंताएँ जाहिर करी हैं। तो सबसे पहली चिंता है कि विवाह योग्य आयु 21 वर्ष निर्धारित करने का आधार जब पुरुषों और महिलाओं दोनों द्वारा मतदान प्रदान करने की आयु 18 वर्ष है, यानी कि बेसिकली कहना यह है कि 18 वर्ष की आयु मतदान प्रदान करने की की गई है, लेकिन 21 वर्ष की आयु शादी करने की की गई है। तो या तो मतदान की आयु बढ़ाई जाए या फिर महिलाओं पुरुषों दोनों की आयु 18 वर्ष शादी के लिए भी कर दी जाए, कुछ एक्सपर्ट्स का ऐसा कहना है। उसके अलावा बाल विवाह का कोई प्रभावी समाधान नहीं है, क्योंकि जब महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु 18 वर्ष निर्धारित करी गई थी, उस समय भी भारत में बाल विवाह चलन में था, और अगर एज बढ़ा दी गई तो बाल विवाह की संख्या बढ़ जाएगी। संख्या क्यों बढ़ेगी? क्योंकि अभी आयु 18 वर्ष है। जब आयु 18 वर्ष है तो बाल विवाह के केसेस निकल कर के आते हैं। अगर आयु 21 वर्ष कर दी जाएगी तो ये 3 साल का गैप हो जाएगा, तो और ज़्यादा केसेस निकल कर के आएंगे। तो कोई एज बढ़ाना कोई प्रभावी समाधान नहीं है और अदर स्टेप्स लिए जा सकते हैं बाल विवाह की आयु को बढ़ाने के लिए।
इसके अलावा अल्पसंख्यक समुदायों में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का उल्लंघन करने वाले अपने व्यक्तिगत कानूनों के हस्तक्षेप करने वाले विधेयक से चिंता है। यानी जो शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, जिनके अपने कुछ कस्टम्स हैं, उनके अपने कल्चर्स हैं, जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं, अगर हम उनकी बात करें तो इनके अपने कस्टम्स हैं और भारतीय संविधान का अनुच्छेद उनको ये पूरा अधिकार देता है कि वो अपने कस्टम्स को, अपने कल्चर को फॉलो कर सकें। तो अगर उनका कस्टम है बाल विवाह का और ये बिल उनके कस्टम के साथ छेड़छाड़ करता है, तो इसलिए इन माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के आधार पर इस बिल में कुछ कंसर्न्स जताए जा रहे हैं। इसके बाद हम अपने आंसर्स को आंसर को कंक्लूड करेंगे वे फॉरवर्ड बताते हुए, आगे का रास्ता बताते हुए। हम बताएँगे कि आज की दुनिया में महिलाएँ जीवन के हर क्षेत्र में पुरुषों के बराबर हैं, इसलिए ऐसे कानून लागू होने चाहिए जो उनकी स्थिति को और सशक्त बनाएँ और उन्हें जीवन में आगे लाएँ। भारतीय संविधान द्वारा वादा किया गया समानता का अधिकार और संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रस्तावित सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 5 को मजबूत कानूनों द्वारा समर्थन मिलना चाहिए और पीसीएमए संशोधन विधेयक 2021 इस दिशा में एक प्रभावी कदम हो सकता है। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। आगे आने वाले वीडियो में हम एक नया इंपॉर्टेंट टॉपिक क्वेश्चन के फॉर्म में कवर करेंगे। बने रहिएगा चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.